हलो प्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विशो तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में अलफवा का सिंबल कैसे टाइप करते हैं shortcut key से बहुत यह असान से steps में समझेंगे तो उसके लिए हमको चाहिए alt key यह है alt key और numeric keypad लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे laptop में यहां keyboard में numeric keypad नहीं है तो उसके लिए हम क्या करेंगे on screen keyboard open करेंगे वल्लब computer में windows में अपना एक keyboard होता है इसको हम on screen keyboard बोलते हैं तो उसको open करने के लिए यहां left hand side में देखिए आपको यहां पर search का option मिलता है ठीक है यहां पर हमको type करना है osk तो यहां पर हम osk type कर देते हैं और उपर देखिए on screen keyboard का option आ गया इस पर click करते ही on screen keyboard यहां पर देखिए open जाएगा अब यहां पर आप यह देख सकते हैं यह है numeric keypad ठीक है तो जैसे हम alt की दबाएंगे तो यहां देखिए यहां पर भी alt की आपको दिख रहा होगा कि blue color से sign कर रहा है यानि कि alt की प्रेस आपने कर रखा है इसको छोड़ना नहीं है इसको दबा करके रखिए उसके बाद आपको यहां पर keyboard में numeric keypad में इधान रखिएगा numeric keypad में ही यह चीज होगी तो इसमें हमें 2,2 और 4 टाइप कर देना है हमने टाइप कर दिया अब जैसे ही मैं alt बटन छोड़ना तो आप देखिए का जिस cell को हमने select किया था वहां पर alpha का symbol आ जाएगा यह देखिए मैं छोड़ना हूँ और यह देखिए alpha का symbol आ गया आपको मैं यहां पर नजदीक से दिखा देता हूँ यह देखिए